स्वागत है आप सभी का, मैं हूं गीतू चौहान। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। Punjab के CM Bhagwant Singh Mann high level बैठक उन्होंने बुलाई है और इस बैठक में सीएम मान ने भी सभी तरह की रजिस्ट्री से एनओसी की शर्त खत्म करने का निर्णय लिया है। इस बैठक के दौरान राजस्व मंत्री ब्रह्मशंकर जिम्पा, स्थानीय निकाय मंत्री बलकार सिंह और सभी विभागों के सीनियर अधिकारी और कानून अधिकारी मौजूद रहे। इस दौरान इस फैसले के सभी पक्षों पर चर्चा हुई। वहीं सरकार पूरी कोशिश कर रही है कि विधानसभा सेशन में एनओसी संशोधित कानून का प्रस्ताव लाया जाए। मुख्यमंत्री भगवंत सिंह मान द्वारा एनओसी वापस लिए जाने वाले बयान को लेकर प्रॉपर्टी डीलर एसोसिएशन जिला पटियाला के प्रधान राजकुमार राणा ने कहा कि अगर सरकार इस फैसले को पूरी तरह से लागू करती है तो ये बहुत बड़ी राहत की खबर होगी कारोबारी लोगों और आम लोगों के लिए भी, क्योंकि पिछले लंबे समय से ना लेने के कारण जमीन ज्यादा बेचने खरीदने वाले लोगों का काम बंद पड़ा था। इसके अलावा जिन्होंने अपनी पुश्तैनी या पारिवारिक प्रॉपर्टी खरीदनी या बेचनी थी वो लोग भी परेशान हो रहे थे।
ਜੋ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਕੱਲ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਟੀਵੀ ਤੇ ਵੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਖਬਰ, ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ 'ਚ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹਨੂੰ ਅੱਜ ਲਾਗੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਅੱਜ 3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਆਸ ਹੈ ਵੀ ਇਹ ਲਾਗੂ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਹੈ ਜੀ। ਜਿਹੜਾ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਕੰਮ ਰੁਕਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ ਉਹ ਕੰਮ ਚੱਲ ਪਊਗਾ। ਚਾਹੇ ਬਾਦਲ ਸਰਕਾਰ ਸੀ, ਚਾਹੇ ਕਾਂਗਰਸ ਸਰਕਾਰ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਚੋਣ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ 'ਚ ਆਮ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਆਪਣਾ ਰੱਖਿਆ ਸੀਗਾ ਵੀ ਜੇ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਆਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪਲਾਟਾਂ ਤੇ ਐਨਓਸੀ ਦੀ ਸ਼ਰਤ ਖਤਮ ਕਰ ਦਾਂਗੇ।
ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਭਗਵੰਤ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਹੁਤ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ, ਪਰ ਇਹ ਬਿਆਨ ਸਾਡਾ ਪੂਰ ਚੜ੍ਹ ਜੇ। ਅੱਜ ਤੋਂ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਭਗਵੰਤ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਉਹਦੇ ਵਾਂਗ ਮਜ਼ਾਕ ਦਾ ਪਾਤਰ ਨਾ ਰਹਿ ਜੇ ਕਿਤੇ ਬਣਿਆ। ਉਮੀਦ ਤਾਂ ਪੂਰੀ ਹੈ ਜੀ, ਮਜ਼ਦੂਰ ਤਬਕੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਉੱਪਰ ਤੱਕ ਹੀ ਐਨਓਸੀ ਦੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰੁਕਾਵਟਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਸੀ।
ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀਗਾ। ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜੀ ਵਾਅਦੇ ਕਰਕੇ ਆਈ ਸੀ, ਉਸ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਲੋਕ ਇਸ ਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਨਗੇ। ਜਿੱਥੇ ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਨੂੰ ਇਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਮਿਲੇਗਾ, ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹਦਾ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਰੈਵਨਿਊ ਮਿਲੇਗਾ, ਕੰਮ ਹੋਏਗਾ ਲੋਕਾਂ ਦਾ, ਲੋਕਾਂ 'ਚ ਵਧੀਆ ਦਿੱਖ ਜਾਏਗੀ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਹ ਉਮੀਦਾਂ ਤੇ ਖਰਾ ਉਤਰ ਰਹੀ ਹੈ।
तो एनओसी वापस लेना राहत की खबर और अब प्रतिक्रियाएं भी सामने आने लगी है। प्रॉपर्टी खरीदने और बेचने में इससे आसानी होगी, इस बात को साफ तौर पर कहा जा रहा है कि एनओसी अब वापस ली जा सकती है और ऐसे में जो लोग प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या बेचना चाहते हैं उन्हें इसमें काफी आसानी होगी।
तो ये साफ कर दिया गया है कि एनओसी अब वापस होगी। इससे प्रॉपर्टी में जो समस्याएं आ रही थी उनमें राहत मिलेगी। एनओसी वापस लेना राहत की खबर भी मानी जा रही है, क्योंकि जो लोग प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या फिर अपनी पुश्तैनी जायदाद को बेचना चाहते हैं उनके लिए ये राहत की खबर है। बता दें कि यहाँ पर कारोबारी और आम लोगों के लिए पिछले लंबे समय से ना लेने के कारण, एनओसी ना लेने के कारण जमीन ज़्यादा बेचने खरीदने वाले लोगों का काम बंद पड़ा था। इसके अलावा जिन्होंने अपनी पुश्तैनी या पारिवारिक प्रॉपर्टी खरीदनी या बेचनी थी वो लोग भी परेशान हो रहे थे। तो अब एनओसी को वापस लेने की खबर सामने आ रही है, जिससे कि लोगों में राहत है, क्योंकि जो लोग अपनी पुश्तैनी ज़मीन को बेचना चाह रहे थे उनके लिए अब ये मुश्किल कम होती हुई दिख रही है। और इस वक्त हमारे साथ संवाददाता जसवीर सिंह जुड़ गए हैं। जसवीर, पूरा मामला क्या है, जरा विस्तार से समझाइए। एनओसी को लेकर क्या कुछ यहाँ पर परेशानी आ रही थी? जसवीर, आवाज पहुंच रही है अब तक? तो एनओसी वापस लेना राहत की खबर है। एनओसी को लेकर काफी समस्याएं यहाँ पर बताई जा रही थी, क्योंकि प्रॉपर्टी खरीदना और बेचना कहीं ना कहीं लोगों को ये परेशान कर रहा था। एनओसी अब वापस लेने की खबर जब सामने आई है तो इससे लोगों ने राहत की सांस ली है। जसवीर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, ये जानते हैं उनसे। जसवीर, सबसे पहले तो आपसे ये जानना चाहेंगे कि एनओसी को लेकर पहले क्या खबर चल रही थी, लेकिन अब जब इसे वापस लेने की बात कही जा रही है तो लोग काफी खुश नजर आ रहे हैं। लगता हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है जसवीर से, लेकिन आपको बता दें कि क्योंकि एनओसी एक ऐसी बड़ी बाधा बनी हुई थी जो कि अनिवार्य था, लेकिन उसको लेने के लिए जो कानूनी पेचीदगी थी वो इतनी ज़्यादा थी जिसके चलते लोगों में काफ़ी परेशानी थी। लेकिन अब जब इस बात को क्लियर कर दिया गया है कि एनओसी वापस ले सकते हैं, तो ऐसे में जो लोग प्रॉपर्टी को बेचना चाह रहे हैं या खरीदना चाह रहे हैं उनके लिए अब बेहद आसानी होगी, क्योंकि एनओसी को लेकर अभी इस प्रक्रिया को कुछ समय के लिए रोकने की बात कही जा रही है। तो प्रॉपर्टी खरीदने और बेचने में इससे आसानी होगी, यानी कि एनओसी वापस लेना एक बहुत बड़ी राहत की खबर है उन लोगों के लिए, क्योंकि पिछले काफ़ी समय से एनओसी की जो प्रक्रिया थी वो काफ़ी लंबी थी और अब इसे वापस लेने की बात कही जा रही है। तो जो लोग ज़मीन बेचना चाहते हैं या ख़रीदना चाहते हैं फिलहाल वो राहत की सांस ले पा रहे हैं। उन्हें लग रहा है कि अब कोई कानूनी पेचीदगी सामने नहीं आएगी। और एक बार फिर से जसवीर हमारे साथ जुड़े हैं। जसवीर, आवाज़ आ रही है आपको?
जी आ रहे हैं।
जी जसवीर, आपसे जानना चाहेंगे एनओसी को लेकर ये क्या पूरा मामला चल रहा था, लेकिन फिलहाल अब लोगों ने प्रतिक्रिया दी है क्योंकि एनओसी को वापस लेने की बात कही जा रही है।
तो आपको बता दें कि आम आदमी पार्टी जैसे ही सत्ता में आई है और जैसे ही इलेक्शन आया और ताबड़तोड़ वो अपनी कोई ना कोई अनाउंसमेंट किए जा रहे हैं। और अभी आपको बता दें कि भगवंत मान ने कल ट्वीट करके ये अनाउंसमेंट किया है कि जितनी भी अनधिकारित कॉलोनियां थी उनके लिए एनओसी की जरूरत होती थी, पर उन्होंने ये बोला है कि जितनी आज से पहले जितनी भी अनधिकारित कॉलोनी थी उनके लिए अब एनओसी की कोई जरूरत नहीं होगी और रजिस्ट्रियां सीधी होगी।
जी।
इसमें से आपको बता दें इसमें रेवेन्यू तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, बल्कि जिन लोगों को बहुत परेशानियां होती थी, जैसे कि जब भी लोग कोई रजिस्ट्री कराने जाते थे तो उनको एजेंट मिलते थे या तहसीलदार की तरफ से पैसे मांगे जाते थे और उनको बहुत सारी ऐसी खज्जल खुआरी होती थी, जिसको दूर करने के लिए आम आदमी पार्टी ने 2-3 बार पहले भी एक प्रयास किया, पर अब उन्होंने यह प्रयास किया, उन्होंने बोला कि अब किसी भी एनओसी की कोई जरूरत नहीं होगी और सीधे ही रजिस्ट्री होगी।
हम्म हम्म
पर उन्होंने जो कॉलोनाइजर थे उनको धमकी भी दी है, आपने आज से पहले जितनी कॉलोनी काट ली ठीक है, पर आज के बाद अगर आप कोई अनधिकारित कॉलोनी काटोगे तो सीधा जेल में जाओगे।
हम्म हम्म जी बिल्कुल, धन्यवाद आपका इस पूरी जानकारी के लिए।
ठीक है सर।
तो एनओसी वापस लेना अब हालांकि राहत की खबर है, लेकिन साथ ही साथ ये कहा जा रहा है कॉलोनाइजर्स को कि बिना अधिकृत किए हुए कॉलोनी काट नहीं सकते हैं, अगर ऐसा करते हैं तो आपके खिलाफ कानूनी प्रक्रिया होगी। वहीं चंडीगढ़ मेयर चुनाव पर विरोध प्रदर्शन जारी है और इसी को लेकर भारतीय राष्ट्रीय छात्र संघ यानी कि एनएसयूआई के कार्यकर्ताओं ने बीजेपी के दफ्तर की तरफ कूच की और इस प्रदर्शन को रोकने के लिए पुलिस ने प्रदर्शनकारियों पर पानी की बौछार की, साथ ही पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया। 30 जनवरी को हुए मेयर चुनाव को लेकर बीजेपी के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे थे। तो मेयर चुनाव को लेकर एनएसयूआई का प्रदर्शन देखने को मिला, जिस तरह से मेयर चुनाव को लेकर यहाँ पर धांधली हुई। पुलिस ने हालांकि प्रदर्शनकारियों पर लाठीचार्ज किया, लेकिन प्रदर्शनकारियों ने भी यहां पर बैरिकेडिंग तोड़कर अब विरोध जारी रखा। आगे बढ़ते हैं, किसान फसलों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी कि एमएसपी की गारंटी के लिए कानून बनाने सहित कई अन्य मांगों को लेकर 13 फरवरी को दिल्ली तक मार्च करेंगे। किसानों के इस मार्च को लेकर संयुक्त किसान मोर्चा के नेता जगजीत सिंह डल्लेवाल ने दावा किया कि देश भर से 200 से ज्यादा किसान संगठन दिल्ली चलो मार्च में भाग लेंगे। सिर्फ Punjab से ही नहीं, Haryana सहित अन्य राज्यों के किसान भी इस मार्च में हिस्सा लेंगे। किसान शंभू, खनौरी और डबवाली बॉर्डर से दिल्ली की ओर जाएंगे। किसान मजदूर संघर्ष समिति के महासचिव सरवन सिंह पंढेर ने कहा कि एमएसपी के लिए कानूनी गारंटी के अलावा किसान स्वामीनाथन आयोग की सिफारिशों को लागू करने, किसानों और खेत मजदूरों के लिए पेंशन, कृषि ऋण माफी, पुलिस मामलों को वापस लेने और लखीमपुर खीरी हिंसा के पीड़ितों के लिए न्याय की भी मांग कर रहे हैं।
और ज्यादा जानकारी के लिए बात करेंगे संवाददाता वीना अरोड़ा से। वीना, तो जिस तरह से किसान यहां पर काफी नाखुश नजर आ रहे हैं एमएसपी को लेकर और दिल्ली जाने की बात कर रहे हैं, क्या जानकारी इसको लेकर? वीना, आवाज पहुंच रही है आप तक? लगता हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है वीना से, एक बार फिर से उनसे कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। लेकिन आपको बता दें कि अपनी मांगों को लेकर किसान मोर्चे की तैयारी में है। 13 फरवरी को किसान दिल्ली में मार्च करेंगे, अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन करेंगे। बताया जा रहा है कि एमएसपी को लेकर किसान यहां पर सवाल उठाएंगे और कोशिश ये पूरी रहेगी कि दिल्ली वो पहुंचे और अपनी मांगों को लेकर सरकार को अवगत कराए। 13 फरवरी को किसान दिल्ली की तरफ रुख कर रहे हैं और काफी तादाद में किसान यहां पर पहुंचेंगे। हालांकि पुलिस की तरफ से पूरी तैयारी की गई है कि ये विरोध बहुत ज्यादा प्रदर्शन जो है वो हावी ना हो जाए और ऐसे में पूरी कोशिश की जाएगी। सुरक्षा को लेकर इंतजाम किए गए हैं। 13 फरवरी को किसान दिल्ली में मार्च करने वाले हैं। अपनी मांगों को लेकर किसान यहां पर मार्च कर रहे हैं। बताया जा रहा है कि एमएसपी को लेकर भी किसान अपनी बात रख सकते हैं और इसके अलावा किसानों से जुड़ी और जो समस्याएं हैं उनको भी यहाँ सरकार से अवगत कराने की कोशिश होगी। एक बार फिर से रुख करेंगे वीना का। वीना, आवाज मिल रही है आपको?
जी गीतांशु।
जी वीना, आपसे हम जानना चाहेंगे, किसान लगातार अपनी मांगों को लेकर यहाँ पर मार्च करने की तैयारी कर रहे हैं, दिल्ली कूच करेंगे, ऐसे में एमएसपी एक बड़ी मांग है, इसके अलावा और क्या मांगे हो सकती हैं?
जी गीतांशु, मैं बताना चाहूंगी कि पहले अगर बात की जाए तो पहले भी किसान जो थे अपनी मांगों को लेकर लगातार एक साल पूरा कुंडली बॉर्डर जो थे वहां पर बैठे रहे थे, लेकिन एक जो बड़ी मांग किसानों की एमएसपी है, इसके अलावा और किसानों की कई मांगे हैं जिनको लेकर जो किसान है दिल्ली कूच कर रहे हैं। अगर बात की जाए तो सरकार के साथ उनकी कई बार बातचीत हुई, लेकिन वो बातचीत विफल रही, जिसके चलते किसानों का ये है कि उनकी जो कई मुख्य मांगे हैं जिनको लेकर ये दिल्ली कूच कर रहे हैं, सरकार के साथ उनकी बातचीत हो, लेकिन कहीं ना कहीं ये है कि उनकी सरकार के साथ तालमेल ना बैठ पाने के कारण कहीं ना कहीं उनको बार बार अपनी मांगों को पूरा करवाने के लिए दिल्ली कूच करना पड़ता है और आंदोलन करने पड़ते हैं। यही बड़ा मामला ये सामने आ जा रहा है कि कहीं ना कहीं किसान जो है सरकार से नाराज नजर आ रहे हैं। जी गीतांशु।
बिल्कुल बिल्कुल। और वीना, यहाँ पर हम ये भी समझेंगे क्योंकि लगातार जो किसान अपनी मांगों को लेकर सरकार के से सवाल तो कर ही रहे हैं, लेकिन क्या सरकार की तरफ से भी ये बात कही जा रही है कि किसान हितैषी सरकार है, ऐसे में उनकी मांगों को सुना जाएगा? एमएसपी बढ़ाने की मांग को लेकर क्या कुछ बात अभी तक निकलकर सामने आ रही है?
जी बिल्कुल गीतांशु, अगर बात की जाए किसानों की तो किसानों का ये कहना है कि सरकार अगर एक बार उनके साथ बैठ के बातचीत कर रही तो किसी समस्या का हल जरूर निकल सकता है। तो दूसरी बात, अगर सरकार की बात की जाए तो सरकार हर साल किसानों के खाते में जो है जो किसानों का जो मुआवजा वो भी देती है। अगर गिरदावरी की बात की जाए तो किसानों को अभी गिरदावरी जो ओलावृष्टि इसका नुकसान भी जो किसानों को जो मुआवजा वो दिया जा रहा है, लेकिन किसानों के दिल में ये है कि एक बार सरकार अगर उनके साथ आमने सामने बैठकर बातचीत करती है, कहीं ना कहीं समस्या का समाधान जरूर हो सकता है।
जी धन्यवाद वीना इस पूरी जानकारी के लिए। तो 13 फरवरी को किसान दिल्ली में मार्च करने वाले हैं, अपनी मांगों को लेकर यहां पर वो पहुंचेंगे। आगे बढ़ते हैं, कपूरथला के सुल्तानपुर लोधी के गांव बेहद दर्दनाक घटना यहां पर हुई है। इस घटना में आवारा कुत्तों ने एक महिला को मार डाला। बताया जा रहा है कि महिला अपने मवेशियों के लिए हरा चारा लाने गई थी और इसी दौरान आवारा कुत्तों ने रामपरी देवी पर इतना हमला किया कि उसे वो खा गए और केवल उसकी खोपड़ी ही दिख रही थी। हालांकि इस मामले की जानकारी मिलते ही पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। वहीं शव को सिविल अस्पताल सुल्तानपुर लोधी के शवगृह में रखा गया है।
बजे मैं घर में आया हूँ तो मैं अपने बच्चे को पूछा हूँ माँ कहाँ है, तो मेरे बोल रहा है गया है पठार लाने के लिए, पापा देख के आओ कहीं कुत्ता तो नहीं काट लिया है। तो गया हूँ तो वाकई में 7:15 बजे मैं गया हूँ खेत में, तो देख रहा हूँ कुत्ता खाया हुआ है। ये एक घटना आगे भी हो चुका है, कुत्ते ने खाया है, एक बच्चों को भी मौत कर चुके हैं सर। और एक अभी जनानी है अस्पताल में दाखिल हो रखे हैं। ये कुत्तों को काबू किया जाए सर। क्या गरीब बंदे हैं, क्या नाजायज़ काम किए हैं, ये बताओ हमको।
ਇਹ ਸਾਡੀ ਰਾਤ ਘਟਨਾ ਹੋਈ, ਇੱਕ ਗਰੀਬ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਪਰਿਵਾਰ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਰਿਹਾ ਜੀ ਬੰਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਹੀ, ਆਪਣਾ ਮਿਹਨਤ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਪਾਲਣ ਪੋਸ਼ਣ ਕਰਦੇ ਆ। ਰਾਤ ਇਹ ਲੱਗੇ ਸੀ ਲਾਗੇ ਆਪਣੇ ਇਹਨਾਂ ਗਾਂ ਰੱਖੀ ਛੋਟੀ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਪੱਠੇ ਲੈਣ ਗਈ ਸੀਗੀ। ਰਾਤ ਅਵਾਰਾ ਕੁੱਤਿਆਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਨੋਚ ਨੋਚ ਕੇ ਖਾ ਲਿਆ ਜੀ ਤੇ ਇਸ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਹਫ਼ਤਾ ਇੱਕ ਘਟਨਾ ਹੋਈ ਆ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਖਾਧਾ ਆ, ਉਸ ਦੀ ਵੀ ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਇੱਕ ਉਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇੱਕ ਜਨਾਨੀ ਹੋਰ ਸੀ, ਉਹ ਹਜੇ ਜੇਰੇ ਇਲਾਜ ਆ ਸਿਵਲ ਹਸਪੀਟਲ ਕਪੂਰਥਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਸ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਾਧਾ, ਜੋ ਉਸ ਦਾ ਲੱਤਾਂ ਬਾਹਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉਹ ਲਾਚਾਰ ਹੋ ਗਈ ਆ ਬਿਲਕੁਲ।
नवाशहर पुलिस ने मध्य प्रदेश से Punjab में हथियारों की सप्लाई करने वाले गिरोह के एक शातिर को 10 पिस्टल के साथ गिरफ्तार किया है। आरोपी के खिलाफ आर्म्स एक्ट का मामला दर्ज कर आगे की कार्रवाई शुरू कर दी गई है। इस मामले को लेकर डीएसपी सुरेंद्र चांद ने बताया कि नवाशहर पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि एक व्यक्ति Punjab में अवैध हथियारों की सप्लाई करने की फिराक में था और वो नवाशहर में घूम रहा था। इसके बाद सीआईए स्टाफ की टीम की ओर से इंचार्ज अवतार सिंह की अगुवाई में गढ़शंकर के गांव थाना निवासी बलकर्ण सिंह को गिरफ्तार कर लिया। आरोपी के पास से 10 पिस्टल बरामद हुई है जो कि मध्य प्रदेश से वो लाया था। Haryana के सीएम मनोहर लाल ने ट्वीट करते हुए दुख व्यक्त किया है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के वरिष्ठ प्रचारक सत्यनारायण जी के निधन का दुखद समाचार प्राप्त हुआ। उन्होंने निस्वार्थ भाव से समाज की सेवा और राष्ट्र के प्रति अपना दायित्व निभाते हुए अपना पूरा जीवन मां भारती को समर्पित कर दिया। ईश्वर उनकी दिवंगत आत्मा को शांति एवं शोकाकुल परिवार को ये दुख सहन करने की शक्ति प्रदान करे।
Haryana में आम आदमी पार्टी के नेताओं ने बेरोजगारी के मुद्दे को लेकर सीएम आवास का घेराव किया। इस दौरान बड़ी संख्या में आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता भी जुटे और इस प्रदर्शन में प्रदेश अध्यक्ष सुशील गुप्ता और अनुराग ढांडा शामिल हुए। वहीं प्रदर्शन करते हुए कार्यकर्ताओं ने कहा कि Haryana सरकार प्रदेश में नौकरी नहीं दे रही, सरकार ने 50,000 नौकरियों का जो वादा किया था वो भी पूरा नहीं किया और युवा बेरोजगार घूम रहे हैं। और ज्यादा जानकारी के लिए बात करेंगे संवाददाता वीना अरोड़ा से। वीना, तो ये जिस तरह से आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता लगातार घेराव कर रहे हैं, क्या कुछ मांगे इनकी, किस बात को लेकर विरोध किया जा रहा है?
जी गीतांशु, बिल्कुल अगर मैं बात करूं तो जो 2024 का जो साल है चुनावों का साल है, सरगर्मियां चुनावों की जो है वो लगातार जारी है। अगर यात्राओं की बात करें तो सभी, अगर कांग्रेस है या भाजपा है या आम आदमी पार्टी का भी अपनी यात्राएं भी कर रही है और अपनी मांगों को लेकर और अपने कई मुद्दों को लेकर विपक्ष के खिलाफ सड़कों पर भी उतर रही हैं। जिसके चलते आज आम आदमी पार्टी जो है करनाल में मुख्यमंत्री का जो आवास स्थान है वहां पर घेराव करने के लिए वहां पर पहुंची थी। आम आदमी पार्टी के वहां पर सुशील गुप्ता जो सांसद हैं आम आदमी पार्टी के, उनकी अध्यक्षता में इस प्रदर्शन की अध्यक्षता की गई।
जी।
उनका ये कहना था कि 2023 में सरकार ने कहा था कि 50,000 युवाओं को नौकरी दी जाएगी, लेकिन 2024 में ये जो इनकी सरकार का जो वादा था कहीं ना कहीं फेल हुआ है। किसी भी युवक का जो युवा है वो बेरोजगार ज्यादा है, नौकरी नहीं दी गई है, जिसके चलते आम आदमी के कई जो कार्यकर्ता थे हजारों की तादाद में करनाल में इकट्ठे हुए।
जी।
इनको आम आदमी पार्टी कार्यकर्ताओं को देखते हुए वहां की कानून व्यवस्था ना भंग हो, जिसके चलते वहां पर प्रशासन की ओर से पुलिस व्यवस्था पूरी तरह से दुरुस्त की गई थी। वज्रवाहन वहां पर मौजूद थे, हर तरह की जो पुलिस की व्यवस्था थी वहां पर सुचारू रूप से की गई थी। कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी की जो भीड़ वहां पर इकट्ठी थी उसको तोड़ने के लिए वहां पर आंसू गैस के जो गोले थे, जो वहां पर जो गाड़ी थी वो भी वहां पर मौजूद थी, लेकिन कहीं ना कहीं वहां पर जो आम आदमी पार्टी के जो कार्यकर्ता थे उनको हिरासत में लेकर वहां से हटाया गया ताकि किसी भी तरह की जो व्यवस्था वहां पर भंग ना हो।
जी।
जी बेटा।
ठीक है, धन्यवाद वीना इस पूरी जानकारी के लिए। आगे बढ़ते हैं। फरीदाबाद में सुबह से ही इनकम टैक्स विभाग की टीम ने 15 जगहों पर छापेमारी की। बताया जा रहा है कि बड़े कारोबारी पीएल गुप्ता और ज्योति स्ट्रिप के मालिक नरेश गर्ग के घर और संस्थानों पर IT की छापेमारी चल रही है। इस छापेमारी में IT team के अधिकारियों के साथ सीआरपीएफ के जवान भी मौजूद रहे। हालांकि मामले में अभी खुलासा नहीं हो पाया है कि ये छापेमारी क्यों चल रही है और इन कारोबारियों के आरोप क्या हैं। और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। रुकेंगे एक ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद खबरें लगातार जारी हैं।